Hello everyone, welcome to our channel Super Study Classes. Friends, आज हम बाल मनोविज्ञान और शिक्षा शास्त्र के टॉप थर्टी क्वेश्चंस लेकर फिर से आ गए हैं, जो कि आने वाले एग्जाम्स के लिए S.st और CTET के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का यह वीडियो और पढ़ते हैं शिक्षा शास्त्र के टॉप थर्टी क्वेश्चंस। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के टॉप थर्टी क्वेश्चंस। पहला Question, स्कूलों में अधिकतर शिक्षकों में अपने छात्रों के लिए किसका सर्वाधिक अभाव पाया जाता है? ऑप्शन ए स्नेह, ऑप्शन बी क्रोध, ऑप्शन सी दोषारोपण और ऑप्शन डी घृणा। तो इसका राइट आंसर होगा घृणा। स्कूलों में अधिकतर शिक्षकों में अपने छात्रों के लिए घृणा का अभाव पाया जाता है, वो अपने छात्रों से स्नेह करते हैं, घृणा नहीं। बाल मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में बालक का सर्वप्रमुख स्थान होता है, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट Question, वंचित समूहों के विद्यार्थियों को सामान्य विद्यार्थियों के साथ साथ पढ़ाना चाहिए, इसका अभिप्राय है समावेशी शिक्षा, अवर्जक शिक्षा, विशेष शिक्षा या एकीकृत शिक्षा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, समावेशी शिक्षा। नेक्स्ट Question, एकांत में विश्वास रखने वाला व्यक्ति कहलाता है? ऑप्शन ए अंतर्मुखी, बी बहिर्मुखी, सी उभयमुखी और डी शून्यमुखी। तो इस Question का राइट आंसर होगा एकांत में विश्वास रखने वाला व्यक्ति कहलाता है अंतर्मुखी, यानी option number A right answer होगा। ब्रेल लिपि से किसको पढ़ाना चाहिए? बहरे को, अंधे को, गूंगे को या विकलांग बच्चे को? तो इस Question का राइट आंसर होगा ब्रेल लिपि के माध्यम से अंधे बच्चों को पढ़ाया जाता है। Option number B right answer होगा। नेक्स्ट Question, किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव व तूफान की अवस्था है, यह किसने कहा है? ऑप्शन ए थॉर्नडाइक ने, ऑप्शन बी स्किनर ने, ऑप्शन सी फ्राइड ने और ऑप्शन डी स्टेनले हॉल ने। तो यह कथन है प्रसिद्ध मनोविज्ञानी स्टेनले हॉल की, जिन्होंने एडोलसेंट नाम की पुस्तक लिखी थी किशोरावस्था पर। नेक्स्ट Question, समायोजन शिक्षा का मुख्य कार्य है? ऑप्शन ए विद्यालय न आने वाले बच्चों को विद्यालय में लाना, ऑप्शन बी विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को मुख्य धारा में लाना, ऑप्शन सी विशेष व सामान्य बच्चों को एक साथ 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 पढ़ने की सुविधा देना, या ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इस Question का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी।
नेक्स्ट Question, किसने सबसे पहले बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया था? Option A David Wechsler, option B Alfred Binet, option C Charles Edward Spearman और ऑप्शन डी थॉर्नडाइक। तो इस Question का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अल्फ्रेड बिने ने। नेक्स्ट Question, मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध विज्ञान है, यह कथन है। Option A Crow and Crow का, ऑप्शन बी स्किनर का, ऑप्शन सी वाटसन का और ऑप्शन डी पियाजे का। तो यह यह कथन दिया है प्रसिद्ध मनोविज्ञानी स्किनर ने, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध विज्ञान है। मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला किसने स्थापित की? Option A J J Watson ने, ऑप्शन बी विलियम जेम्स ने, ऑप्शन सी विलियम वुंट ने और ऑप्शन डी मॉर्गन ने। तो इस Question का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी विलियम वुंट ने। मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान किसने माना? अरस्तु ने, प्लेटो ने, डेकार्ट ने, उपरोक्त सभी ने। तो इस Question का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान उपरोक्त सभी ने माना। Option number D right answer होगा। कौन सा अधिगम को प्रभावित करने वाला बाह्य कारक है? तो ऑप्शन ए वातावरण, ऑप्शन बी अभिप्रेरणा, ऑप्शन सी स्कूल और ऑप्शन डी रुचि। तो इस Question का राइट आंसर होगा कि अधिगम को प्रभावित करने वाला बाह्य कारक होता है वातावरण, यानी option number A. Next question, सीखने का नियम किसने दिया? ऑप्शन ए थॉर्नडाइक ने, option B Crow and Crow ने, ऑप्शन सी पियाजे ने और ऑप्शन डी वुडवर्थ ने। तो इस Question का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए थॉर्नडाइक ने। थॉर्नडाइक ने सीखने का नियम दिया था। नेक्स्ट Question, सीखने का वह सिद्धांत जो अवलोकित व्यवहार पर निर्भर है, सीखने के डैश सिद्धांत से जुड़ा है। ऑप्शन ए व्यवहारात्मक सिद्धांत, ऑप्शन बी विकासात्मक सिद्धांत, ऑप्शन सी सामाजिक विकास और ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो इस Question का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए व्यवहारात्मक सिद्धांत से जुड़ा है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट Question, कोई शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को अध्ययन के लिए आंतरिक रूप से उत्प्रेरित करने के लिए कैसे प्रोत्साहित कर सकती हैं? ऑप्शन ए उनमें चिंता और डर पैदा करके, ऑप्शन बी प्रतियोगितात्मक परीक्षण से, या ऑप्शन सी व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारित करने और उनमें निपुणता पाने में मदद देकर, या ऑप्शन डी साफ दिखाई देने वाले इनाम देकर जैसे टॉफी।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारित करने और उनमें निपुणता पाने में मदद देकर। Option number C right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चे के विकास के सिद्धांत को समझना शिक्षक की सहायता करता है किस चीज में? ऑप्शन नंबर ए, शिक्षार्थियों की आर्थिक पृष्ठभूमि को पहचानने में। ऑप्शन नंबर बी, शिक्षार्थियों को क्या पढ़ाना चाहिए यह स्थापित करने में। ऑप्शन नंबर सी, शिक्षण अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने में। या ऑप्शन डी, इनमें से सभी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बच्चे के विकास के सिद्धांत को समझना शिक्षक को मदद करता है। शिक्षक को मदद करता है शिक्षण अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने में, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा सो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक शिक्षिका अपने आप से कभी भी प्रश्न के उत्तर नहीं देती और अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए समूह चर्चा और सहयोगात्मक सहयोगात्मक अधिगम अपनाने के लिए प्रोत्साहित करती है। यह उपागम डैश के सिद्धांत पर आधारित है। ऑप्शन ए, अनुदेशात्मक सामग्री के उचित संगठन। ऑप्शन बी, अच्छे उदाहरण प्रस्तुत करना और भूमिका प्रतिरूपण बनाना। ऑप्शन सी, सीखने की तत्परता। ऑप्शन डी, सक्रिय भागीदारी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सक्रिय भागीदारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है क्योंकि ऑप्शन ए, शिक्षार्थी हमेशा समूह में ही बेहतर सीखते हैं। ऑप्शन बी, शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम में ऐसा ही बताया गया है। ऑप्शन सी, इससे प्रत्येक शिक्षार्थियों को अनुशासित करने के लिए शिक्षक को बेहतर अवसर मिलते हैं। या ऑप्शन डी, बच्चों की विकास दरें भिन्न होती हैं और वह भिन्न तरीके से सीखते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है क्योंकि बच्चों की विकास दरें भिन्न होती हैं, यानी हर एक बच्चा एक दूसरे से डिफरेंट होता है, उनके सीखने के तरीके भी डिफरेंट होते हैं। तो option number D right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिन पियाजे की मनोवैज्ञानिक विचारधाराओं को किस नाम से, किस और नाम से भी संबोधित किया गया है? ऑप्शन ए विकासात्मक मनोविज्ञान, ऑप्शन बी कार्यात्मक मनोविज्ञान, ऑप्शन सी बाल मनोविज्ञान और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा जिन पियाजे के मनोवैज्ञानिक विचारधाराओं को विकासात्मक मनोविज्ञान के नाम से भी संबोधित किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में एक शिक्षक के लिए न्यूनतम कार्य प्रति घंटे सप्ताह निर्धारित किए गए हैं। ऑप्शन ए 40 घंटे, ऑप्शन बी 45 घंटे, ऑप्शन सी 50 घंटे और ऑप्शन डी 55 घंटे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 45 घंटे।
यानी बी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानसिक आयु का प्रत्यय दिया था। ऑप्शन ए स्टर्न ने, ऑप्शन बी बिने साइमन ने, ऑप्शन सी टर्मन ने, ऑप्शन डी सिरिल बर्ट ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी बिने साइमन ने मानसिक आयु का प्रत्यय दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत का प्रतिपादन डैश ने किया था। ऑप्शन ए स्किनर ने, ऑप्शन बी पावलोव ने, ऑप्शन सी थॉर्नडाइक ने, ऑप्शन डी कोहलर ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए स्किनर ने क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। ए ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि पूर्व ज्ञान व अनुभव नए प्रकार के सीखने में सहायता करते हैं तो उसे कहते हैं। ऑप्शन ए सकारात्मक प्रशिक्षण स्थानांतरण, ऑप्शन बी नकारात्मक प्रशिक्षण स्थानांतरण, ऑप्शन सी प्रशिक्षण स्थानांतरण और ऑप्शन डी सीखना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए सकारात्मक प्रशिक्षण स्थानांतरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, टर्मन के अनुसार 90 से 100 बुद्धि लब्धि वाला बालक माना जाता है। ऑप्शन ए सामान्य बुद्धि, ऑप्शन बी मंद बुद्धि, ऑप्शन सी क्षीण बुद्धि, ऑप्शन डी प्रतिभाशाली। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा 90 से 100 बुद्धि लब्धि वाले बालक सामान्य बुद्धि के होते हैं, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता को कहते हैं। ऑप्शन ए स्मृति, ऑप्शन बी कल्पना, ऑप्शन सी विस्मृति, ऑप्शन डी ध्यान। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी विस्मृति, यानी भूल जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकासात्मक कार्य के प्रत्यय के प्रतिपादक थे। Option A Robert Havighurst, option B Hollingworth, option C Jean पियाजे, ऑप्शन डी हॉल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा रॉबर्ट हेविंगहर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन से से भिन्न है? Option A sixteen P F, option B T A T, option C cloud picture test, option D Draiman test. तो इसमें सबसे भिन्न है option number A sixteen P F. Next question, सीखना या अधिगम किसके सूचक हैं? ए सीखने की मौलिकता के सूचक हैं, बी सीखने की प्रगति के सूचक हैं, सी सीखने के गत्यात्मक स्वरूप के सूचक हैं या डी सीखने की रच, रचनात्मकता के सूचक हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सीखना सूचक है सीखने की प्रगति के, यानी option number B right answer होगा। संवेदी पेशीय अवस्था यानी सेंसरी मोटर स्टेज में शिशु का विकास कितने उप अवस्थाओं से होकर गुजरता है? Option A six, option B five, Option C nine, option D three. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, सिक्स अवस्थाओं से। सेंसरी मोटर स्टेज जो है उसमें शिशु का विकास छह अवस्थाओं से होकर गुजरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्याजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार संवेदी क्रियात्मक अवस्था होती है। जन्म से दो वर्ष, जन्म से तीन वर्ष, जन्म से चार वर्ष या जन्म से पाँच वर्ष। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जन्म से दो वर्ष की जो आयु होती है वो संवेदी क्रियात्मक अवस्था होती है, यानी सेंसरी मोटर स्टेज होती है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक हमारे साथ बने रहिए और हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर यह वीडियो आपको उपयोगी लगी है तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thanks for watching.